नमस्कार दोस्तों विद्युद अध्याई की इस दूसरी कक्षा में आप सबका स्वागत है मुझे पूरी उमीद है कि आपने विद्युद अध्याई के पहले विडियो को अच्छे तरीके से देख लिया होगा उस विडियो में हमने ओम के नियम तक की चाचा की थी जबकि इस विडियो में हम उसके आगे की चीजों को देखेंगे तो आईए शुरू करते हैं उन चीजों को समझ कर कि वह कौन से कारक हैं जिन पर किसी चालक का प्रतिरोध निर्भर करता है यहाँ दिखाया गया चित्र दोस्तों एक वस्तु का है जिसकी लंबाई L है अनुप्रस्त काट का छेत्रफल ए है इसको हम लोग ऐसा समझ सकते हैं कि यह कुछ नहीं बलकि एक जिहां प्रतिरोध है तो इसका यह चोर प्रतिरोध का यह चोर मान लेजिए और इसका यह किनारा आप यह चोर मान लेजिए और इस पूरे वस्तु के जो बीच का द्रव्यमान है वो आप ऐसे समझ सकते हैं कि वो इसको बतला रहा है तो देखते हैं कि यह लंबाई और इसका अनुप्रस्ट काट का छेत्रफल और यह प्रतिरोध हता क्या है और यह कैसे बदलेगी इस प्रतिरोध के मान को तो मैं आपको उपर-उपर से पहले एक वर बता देता हूँ कि प्रतिरोध जैसा आप सब लोग को पता है कि प्रतिरोध उस मान को कहते हैं जिस मान से कोई भी वस्तु अपने से होकर विद्युधार प्रवाहित होने में अवरोध पैरा करती अथाथ अगर प्रतिरोध जादा होगा तो अवरोध भी जादा होगा और अगर प्रतिरोध कम होगा तो अवरोध भी कम होगा तो देखते हैं इस प्रतिरोध को कैसे बदला जा सकता है इस लंबाई या फिर छेतरफल को बदलते है तो जो प्रतिरोध होता है दोस्तों वो अनुक्रमानुपाती होता है लंबाई के यहां मैंने गलती से छोटा वाला यल लिखती है मुझे बरा यल लिखना चाहिए क्योंकि यहां हमने बरे यल से उसे दिखाया है तो जो प्रतिरोध है वो समानुपाती है अनुक्रमानुपाती है इसकी लंबाई के इसका क्या मतलब वोगा कि अगर आप इसकी लंबाई को बढ़ाते हैं तो इसका प्रतिरोध भी बढ़ जाएगा आईए समझने की कुशश करते हैं क्यों प्रतिरोध वो है जो जितने मान से वो अवरोध लगा रहा है तो अगर रास्ता ही छोटा है दोस्तों, अगर current को, अगर विद्युद्धारा को इतना ही रास्ता तै करना होता, तो वो यहां से आती और इसके atoms से, इसके अंदर छुपे, अनुमों से टकराते हुए, जब इसको pass करती, तो यहीं से निकल जाती, पर आपने लंबाई बढ़ तो जैसे ही हमने लंबाई बढ़ाई, प्रतिरोध जो पैदा कर रहा था ये वस्तू, वो प्रतिरोध भी बढ़ गया, इसलिए हमने यहां लिखा है कि जो प्रतिरोध होता है, वो अनुक्रमानुपाती है, आप बढ़ाएंगे लंबाई, तो प्रतिरोध भी बढ़ेगा, दूसरी बार में कहा गया दोस्तों कि जो प्रतिरोध है वो व्यूत क्रमानुपाती है इस अनुप्रस्त काटके छेत्रफल के अर्थात इस छेत्रफल के इसका मतलब कि अगर आप इस छेत्रफल को बढ़ा दें इतना करते हैं तो जी हाँ तो प्रदिरोध का मान भी घट जाएगा क्योंकि ये व्यूत क्रमानों पाती है आप A को बढ़ाते हैं तो R अपने आप घटेगा क्योंकि पहले पूरे करेंट को पास होने के लिए इस वस्तु से पास होने के लिए बस इतनी सी जगह थी तो सब आपस में टकराते टकराते पास हो रहे हैं पर जब आपने उस पूरे जगे को ही बढ़ा दिया तो सारा करंट फैल जाएगा और आसानी से पास हो सकता है आपस में टकराएगा नहीं बनकी आसानी से सारा करंट आगे निकल जाएगा तो जो प्रतिरोध है वो इस अनुप्रस्त काट के छेतरफल के व्युत्रमानुपाति होता है जब हम इन दोनों को मिलाएंगे दोस्तों तो हम पाएंगे कि जो प्रतिरोध है वो समानुपाती है LK और विद्प्रमानुपाती है AK मैंने दोनों को एक जगह ही लिख दिया है और अगर हम, मैं हर जगह L कर देता हूँ मुझसे गल्दी हो गई थी तो अंत में आपको ये मिलेगा कि जो प्रतिरोध है वो समानुपाती है LK, विद्प्रमानुपाती है AK और जब मैंने यहां से इस समानुपात का चिंध हटाया तो जब भी आप ऐसा करते हैं तो आप एक स्थिरांक देते हैं और वो स्थिरांक है दोस्तों, रो इसे हम इस चीज को जिसे हमने ऐसा लिखा है इसको कहते हैं रो, रो को प्रतिरोधक्ता कहते हैं और उस वस्तू के माटेरियल पर डिपेंड करता है यह जो वस्तू हम आप यहां देख रहे हैं यह किस चीज का बना है, यह प्रतिरोधक्ता उस पर निर्भर करती है इस Rो को अनुपातिता इस थिरांग कहते हैं और जो चालक के पदार्थ की वैद्यूत प्रतिरोधक्ता बता रहा है और ये हर पदार्थ के लिए हर अलग-अलग वस्तु के लिए यह प्रतिरोधक्ता अलग-अलग होगी तो यह जो formula हमें मिला है दोस्तों यह बहुत महत्यपूर्ण है r is equal to rho into l by a तो इसे हम याद रखेंगे और इस पर प्रश्न भी बनाएंगे आईए दोस्तों इस प्रश्न को बनाते हैं यह प्रश्न कहता है कि दियेगा पदार्थ के किसी l लंबाई तथा ए मोटाई के तार का प्रतिरोध चारों है तो प्रतिरोध दिया है फिर कहता है कि इसी पदार्थ के किसी अन्य तार का प्रतिरोध क्या होगा जिसकी लंबाई आधी कर दी गई है और मोटाई दुगनी कर दी गई है तो ध्यान देने वाली बात यह है दोस्तों की पदार्थ नहीं बदल रहा है वस्तु बदल रही है उसकी लंबाई बदल रही है उसकी मोटाई बदल रही है परन्तु पदार्थ नहीं बदल रहा है पदार्थ नहीं बदलने का क्या मतलब कि पहले भी अगर यह लोहे का होगा तो अभी भी यह लोहे का है अगर पहले अल्यूमिनियम का होगा तो अभी भी अल्यूमिनियम का है तो पदार्थ नहीं बदलने के कारण से जो प्रति रोधकता है वो दोनों ही जगह पर उतनी ही रहेगी चली इसको बनाते हैं ताकि ज़्यादा समझ भाएं तो आपको दिया क्या है आपको प्रति रोधकी कामान दिया है जो की चारों के बराबर है तो पहले हम लेखते हैं कि R is equal to Rho into L by A जहां ये L इस L के बराबर है और ये A इस A के बराबर है और ये R जो की चारों दिया है जी तो आपको Rho into L by A is equal to 4 O इतना हमें मिल गया अभी इसके दूसरे भाग पर आते हैं दूसरा भाग क्या कह रहा है दोस्तों कि इसी पदाठ के किसी अन्यतार का प्रतिरोध क्या होगा जिसकी लंबाई L बटे 2 और मोटाई 2 बटे 2 है तो मान लीजिए कि उसकार जो है वो R2 है ऐसा मान लेते हैं कि उसका प्रतिरोध R2 है तो R2 के लिए सूत्र तो सहीं नहीं होगा जो कि Rho गुने L बटे A है तो Rho यहां वही रह गया दोस्तों पर इसकी लंबाई क्या हो गई L बटे 2 हो गई और इसकी मोटाई हो गई 2 A तो जब आप इसको लिखेंगे तो आप Rho गुने L बटे A और यहां भी Rho गुने L बटे A उसी तरीके से है और Rho गुने L बटे A का मान है 4 तो 1 बटे 4 यह 4 यहां 1 बटे 4 आया गुने और Rho गुने L बटे A का मान मैंने 4 रखा जो कि A कोम के बराबर है अर्थात अगर आप तार की लंबाई को आधा और उसके छेत्रफल को दुगना कर देते हैं то उस तार का जो प्रतिरोध है वो चार गुणा कम हो जाता है पहले देख़ें प्रतिरोध has 4 ogm और अब हो गया 1 ogm, तो 4 गुणा कम हो गया दोस्तो प्रतिरोध ऐसे प्रष्ण आप अपनी पाथपुस्तक से और भी देख करके बना सकते हैं आईए दोस्तों आप देखते हैं कि प्रतिरोधकों के निकाय का प्रतिरोध क्या होता है और इसे कैसे निकाल सकते हैं इसमें हम यह सीखेंगे कि प्रतिरोधकों के समूह को जब अलग-अलग तरीके से एक दूसरे से जोड़ दिया जाए तो उसका प्रतिरोध जो उसका एक समायोजित प्रतिरोध जो बनेगा उसे कैसे निकालते हैं पर उसके पहले मैं आपसे एक प्रशन पूछना चाहता हूं चलिए ये प्रशन को थोड़ा रोचत बनाते हैं के यह जो लटीर मैंने ब्लू कलर में खीची आ अप इसे हाईवे समझए हाईवे अर्थाद बहुत अच्छी सरक और यह जो लाल कलर से मैंने जो लखीची है वह बूरी सरक अर्थाथ छुरे देर अच्छी सरक फिर बूरिस अ milk फिर अच्छी सरक और फिर औरंज क्लर के लिट लाई और फिर से थोरी बूरी सरग और फिर से अच्छी सरग तो आप मुझे ये बताईए कि इधर से मान लिजें बहुत सारी गारियां गुजडने की कोशिश करते हैं बहुत सारी गारिया क्या ऐसा मान लिजें कि आप ही इधर से जा रहे हैं गुजर रहे हैं कार में बैठकर मोटर साइकल पर बैठकर साइकल पर बैठकर तो जब आप हाईवे पर जाते रहेंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा क्यों क्योंकि हाईवे बहुत ही अच्छ तब आपको इस सड़क से प्रतिरोध का सामना करना परेगा और आप इस पर गारी अच्छे से नहीं चला सकते हैं पर जैसे ही आप फिर से अच्छी सड़क पर आते हैं आप फिर से गारी अच्छी चलाएंगे और फिर बुरी से रख पर आने के बाद फिर आपको प्रतिरोध का सामना करना पर एक और अप्यों गारी है वो फिर से थोड़ी आपको परिशानी होगी चलाने में और हाईवे पर जाने के बाद फिर आप अच्छे से गारी चला सकते हैं परन्तु ये सारी गारियां जो यहां से गुजरेंगी इस सड़क से गुजरेंगी वो हाईवे पे भी जितनी गारियां है इस खराब सड़क पे उतनी गारियां है फिर से इस हाईवे पे उतनी गारियां है और खराब सड़क पे उतनी गारियां है गारियों की संख्या में क आपको जाना है तो आपके पास एक ही रास्ता है आप यह रास्ता कैसा भी हो आप इसको पार करेंगी तो इस रास्ते में कहीं अच्छा अच्छी जगह थी कहीं बुरी जगह थी तो बुरी जगहों पर भी गारी गई उतनी गारिया गई जितनी गारिया अच्छी जगह पर ग तक है वह एक चालक बहुत ही अच्छा चालक जैसे कि वायर नॉर्मल सा वायर जिससे विद्युधारा प्रवाहिट होती है और यह जो बुरी सडक है उससे हम कहेंगे एक रेजिस्टर रेजिस्टर क्योंकि रेजिस्टर इस एक बुरी सड़क है यह हमेशा अपने से जो करेंड जो विद्धारा प्रवाहित हो रही उसको रोकना चाहती है जैसे सड़क आपको गारी चलाने से रोक रहे हैं और फिर यहां जो अच्छी सड़क आई पृति दाल गिया तो इस प्रतिरोध का नाम मैं आरवन डालता ूहीं अաղिन और यह जो गारियह जो यहां से गुज़र रही हैını जो मैंने आपको बताए उसको मैं current का नाम दूए अठाट गारियां वो current हैं तो जब आप दो प्रतिरोधकों को इस तरह से जोडते हैं इस जोड को कहते हैं दोस्तों श्रेनी क्रम में जोडना हो तो श्रेनी क्रम में जब भी विद्युधारा प्रवाहित होगी तो जितनी विद्युधारा आरवन से होके गुजरेगी पहले प्रतिरोध से होके गुजरेगी पूरी ही पूरी विद्युधारा को आरटु से होकर भी गुजरना परेगा क्यों? क्योंकि उसके पास और दूसरा रास्ता है ही नहीं, इस आपको A से B पे आना है, आपको A से B पे आना है, तो आपके पास एक ही रास्ता है, तो जब आप अच्छी सड़क है तब भी उतना ही करेंट, बुरी सड़क है तब भी उतना ही करेंट, फिर अच्छी सड़क है या बढ़ेगी नहीं आये अब एक दूसरा सिनारियो देखते हैं दूसरा केश देखते हैं कि क्या होता है दूसरे केस में मैं फिर से आपको हाईवे वाला ही वह दाहरन देता हों एक अच्छा हाईवे यहाँ से यहां तक आता है परन्तु इस हाईवे से अब तीन अलग अलग सड़के निकलती है एक ये भी एक खराब रास्ता है एक दो ये भी एक खराब रास्ता है और चलिए एक बैंग निस दिखा देता हूं एक तीन ये भी एक खराब रास्त और यह सारे रास्ते भी लिए एक अच्छे से हाईवे में मिल लाते है ठीके दोस्तों कि तो अब देखिए यह दिनले शुरू का यहां से जो गाडिया और यह आएंगे कि सबसे अच्छा रास्ता कौन सा है, जो सबसे अच्छा रास्ता रहेगा, उसमें से जादस जादा गारियां जाने कोशिश करेंगी, पर यहां तो तीनो रास्ते ही खराब हैं, तो कुछ गारियां इस रास्ते से होके जाएंगी, कुछ गारियां इस रास्ते से होके कि ऐसा तो होनी सकता कि एक ही रास्ते से हर गारी से हरी चलिए एसा हो यह जो लोगों की प्रवृति है वह एसी ही है कि जब तीन रास्ते होते हैं तो यह लोग चुन लेते हैं अपना अपना उसी तुर परंट्थ भी यह दोस्तों करेंट भी अपना रास्ता चुन लेगा तो तीनों खराब रास्तों से लग-अलग मात्रा में करेंट जो है विद्युधारा जो है वह प्रभाइद होगी परन्तु जो सबसे अच्छा रास्ता होगा इन मैं से माझ लीजिए इसमें बहुत ज्यादा दिक्कत है एस रास्ते हैं बहुत बढ़े-बढ़े रोरे एक 2 है अगर इस रास्ता थोड़ा साच्छा है तो इस रास्ते से होगर के बहुत सारी गालिया गुजरेंगी और अगर यह रस्ता इन दोनने के बीच में तो इस रास्ते से वह बर्कितättि शोड़ी से थोड़ी जादा और इससे थोड़ी कम गारिया गुज़एंगी और फिर सारी गारियां आ करके इधर मिल जाएंगी जितनी गारियां आपने इधर से भेजी थी इधर आपको मिलें चलिए इस चीज को मैं इस तरह से आपको संधाने की कोशिश करता हूं कि यह शुरुगात का जो अलग मान के प्रतिरोध हमने लगा दिया ठीक है और फिर यह बाहर निकलने वाला हाइवे है तो देखिए इसका नाम दे दिया मैंने आर वन इसका नाम दे दिया मैंने आर टू इसका नाम मैंने दे दिया आर थ्री अब समझे दोस्तों इस बात को कि जितनी गारिया यहां स यहां पहुचने के बाद देखेगा कि मेरे पास तो तीन रास्ते हैं कोई भी रास्ता ता यहता यह बहुत अउछा चालक नहीं लिस scholars जिस Γर्ंट जो है कि i1 जोड i2 जोड i3 i के बराबर होगा हमेशा जितनी कारिया यहां से जा रही है वही तो बट रही है तो i1 जोड i2 जोड i3 बराबर i है और i1 i2 i3 में ज्यादा मान i1 का है या i2 का है या i3 का है यह किस बात पर निर्भर करता है दोस्तों यह किस बात पर निर्भर करता है क र I 1 जादा है, R O जादा या R 3 जादा है तो ऐसा मान लेते हैं कि R conduct सबसे कम प्रतिरोध है और अर्धातर Thones-On Sat Trae R trzeba R1 Tôi Divine R3 से जादा होगा तो I Two का जो मान होगा सबसे जादा होग क्यों कि R2 का प्रतिरोध कम है, जैसे यहाँ पे इसमें प्रतिरोध कम था इस बीच वाली सड़क में, तो सबसे ज़्यादा गारियाँ से जा रही थी, तो जैसे प्रतिरोध R2 का सबसे कम होगा, तो सबसे ज़्यादा current भी उससे जाएगा, यह कुछ भी हो सकता है, या R1 का अगर मान सबसे कम है, तो सबसे ज़्यादा current R1 से अरवन से होके जाएगा, और फिर यह जो I1 है, वह अब तो इसको एक ही रास्ता है, तो I1 को यहाँ तक पहुंचना परेगा, आई 2 को यहाँ तक पहुंचना परेगा, और सब यहाँ पर आ करके, फिर से मिल जाएगे, और इस सन्योजन को दोस्तों हम लोग कहते हैं पार्शुक्रम सन्योजन प्रिछला वाला था श्रेनीक्रम और यह है पार्शुक्रम सन्योजन श्रेनी क्रम को हम लोग series combination भी कहते हैं दोस्तों दो प्रतिरोधों को Series में लगाना और इसे हम लोग parallel में लगाना कहते हैं parallel में क्यों क्योंकि टीन रेजिस्टर सापस में parallel में हैं इसी लिए parallel जिसे पाश्ष क्रम भी कह रहे हैं तो यह चीजें हम आगे और दूसरे तरीकस देखेंगे पर मैंने आपको यह जो उदाहरन दिया हाईवे वाला अगर आप इसे हमेशा अपने दिमाग में रखते हैं तो आपको समझने में बहुत आसानी होगी कि जब प्रतिरोध का मान जादा है तो उससे पास होने वाला करे पर यही चीज श्रीनिक्रम में नहीं थी श्रीनिक्रम में कुछ भी रहे प्रतिरोध का मान जितना करेंट जितना विद्युद्धारा एक प्रतिरोध से होके गुजर रही है तो नहीं विद्युद्धारा दूसरे प्रतिरोध से होके गुजरती क्योंकि वहां बस एक ही र यह हो सकता है चार हों या पांच हों कुछ भी तो करेंट जो है उन पांचों रास्तों में और यहां पर जैसा दिखाएगा यहां तीरो रास्तों में बट जाएगा यह देखते हुए किस रास्ते में कितना प्रतिरोध है अगर प्रतिरोध कम है तो ज्यादा करेंट जाएगा तो करंट को बटना ही परेगा इस तरह के जगह पे आके जहां उसे एक से ज्यादा रास्ते दिख रहे और बाद में वो सारा करेंट फिर से मिल जाएगा और जैसा हम देका हाइवेवे के अंत में उतने आपको मिलेगी तो करेंट भी आपको नहीं मिलेगा इस प्रकार से दोस्तों श्रेनी क्रम में सन्यूजित तीन प्रतिरोधों को इस तरह से दिखाया जा सकता है, जो की 22 तरफ के चित्र में दिखाया गया है, जबकि पार्श क्रम में सन्यूजित प्रतिरोधों को इस तरह से दिखाया जा सकता है, आप अंदर ऐसे देख सकते हैं शेनिक्रम और पार्स्ट्रम में कि हर एक प्रतिरोध दूसरे प्रतिरोध के एक छोड़ से जुड़ा है और किसी भी एक प्रतिरोध का फिर जो दूसरा सेरा हुआ वो अगले प्रतिरोध से जुड़ा है और आखरी प्रतिरोध का सेरा बैटरी के दूसरे टर्मिनल से जुड प्रतिरोध का सिरा यहां पर जैसा R1, R2, R3 में दिखाया गया है कि हर प्रतिरोध का सिरा एक दूसरे से जुड़ा हुआ है R1 का एक सिरा R2 से भी जुड़ा है जबकि R1 और R2 का एक सिरा R3 से भी जुड़ा है और इसी तरह दूसरा सिरा R1, R2 और R3 का एक दूसरे से जुड़ा हुआ है और ये सारे जुड़ाओ बिंदू बैटरी से जुड़े हुए है तो यह अंतर है श्रेनीक्रम और पार्षटरम में हम श्रेनीक्रम को ऐसा भी बना सकते हैं चित्र पे दिखा सकते हैं और पार्ष्ट्रम को इस तरह से भी डिखा सकता है इन दोनों चित्रों में कोई भी अंतर नहीं है दोस्तों क्योंकि इन्हें बस थोड़ा सा घुमा दिया गया है तो आप यहां जैसा देख रहे हैं R1, R2, R3 एक सीधी रेखा में आपको दिखाई दे रहा है पर दूसरे चित्र में R1, R2, R3 को सीधी रेखा में ना रखते हुए अलग-अलग जिखाई पर रखा गया है पर जब आप गौर से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि इन दोनों चित्रों में कोई भी अंतर नहीं है क्यों कि देखिए R1 का एक सिरा बैटरी से जुड़ा है यहां भी R1 का एक सिरा बैटरी से जुड़ा है R1 का दूसरा सिरा दोस्तो R2 से जुड़ा है उपर के चित्र में और R1 का दूसरा सिरा R2 से जुड़ा है नीचे वाले चित्र में और इसी तरह आप आगे भी देख सकते हैं और आखरी सिरा आर्थ्री का फिर से बैटरी से जुर जाता है तो आप यह सम कह सकते हैं कि यह जो तारे हैं यह जो वायर है इसकी लंबाई क्या कोई प्रभाव नहीं परेगा तो जी नहीं दोस्तों पितना भी चोटा वरा या बिंदु अकार कहा बनाया जा सकता है क्योंकि हम ऐसा मान करके किसी भी प्रश्ठा को करते हैं कि तारों का अपना कोई भी प्रतिरोध नहीं होता है तो आप इनें लंबा चोटा कितना भी वरागर सकते हैं परन्तु ख्याव रहे कि श्रेनिक्रम और पास्ट्रम का जो मूल भूत सन्रचना है वो ना बिग्रे कि आये अब श्रेनिक्रम में सहयोजित प्रतिरोधों को पुरा और विस्तृत तरीके से समझने की कोशिश करते हैं तो जैसा कि आपको पहले से पता है कि अगर तीन प्रतिरोधों को श्रेनिक्रम में लगा दिया गया और एक बैटरी से जोड़ दिया गया तो एक विद्युधारा प्रवाहित होगी विद्युधारा हमेशा बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से अर्था धनात्मक्र सिरे से निकलती है तो यह आई विद्युधारा इस परिपत में प्रवाहित होगी और चूकि यह एक श्रेनिक्रम है इसलिए यहां से जितने विद्युधारा प्रवाहित हो रही है दोस्त है ही नहीं हर जगह पर चाहे वो रास्ता खराब हो या चाहे वो रास्ता अच्छा हो उतनी ही गाड़ियां गुजरेंगी जैसे कि यहां पर उतना ही करेंट उतनी ही विद्युधारा गुजर रही है और वही आई घूम करके फिर बैटरी के पास चलिए तो इस तरह से इस हमने बना दिया अब अगर ओम का नियम याद करेंगे दोस्तो तो आपको याद आएगा की किसी भी प्रतिरोध के कि दोनों सिरों के बीच का विवाными अरफ़ात अगर हम उसका प्रतिरोध का मान, V equal to IR, यह ओम का नियम है दोस्तों, जो कि हमने पिछले वीडियो में देखा है, उसी तरह अगर आप R2 के लिए निकालेंगे, तो V2, मैं इसको दूसरे रंग से बनाने कुछ करता हूँ, तो V2 आप पाएंगे, I क्योंकि उतनी विद्धारा प्रवाहित हो रही है, इंटू R2, और अगर आप दीसरे R3 के लिए बनाना चाहते हैं, तो आप बनाएंगे, V3 is equal to I into R3, तो आप हमने क्या किया है कि, चुकि हमें पता है कि विद्धारा समान प्रवाहित हो रही है तीनों क्रतिरोधों से, इसलिए हम आई यहां भी, आई यहां भी और आई यहां भी ले करके, जितना भी विववांतर होगा, V1, V2 और V3, जो कि हमने R1, R2 और R3 के दोनों सिरों के बीच का विववांतर माना है क्रम शर्म, तो हम ऐसा लिख सकते हैं, अब दोस्तों हमें एक सूत्र लिखना है, और यह बहुत ही आसान सूत्र होगा दोस्तों, क्योंकि यह जो विद्धारा प्रवाहित होने के कारण जो विववांतर बन रहा है, R1, R2, R3 के दोनों सिरो के बीच में, अगर हम इन विववांतरों को जोड़ दें, तो वो विवांतर कुछ नहीं बलकि भी के बराबर होगा, क्यों? क्योंकि यह बैटरी ही है, जो इन सब को विववांतर दे रही है, तो अगर इन सब का विवांतर आप जोड़ दें, तो वो भी के बराबर होगा, इसका भी एक नियम है दोस्तों, पर आपको इस नियम के नाम से इस कक्षा में पढ़ाई नहीं करें उसे कहते हैं Klechops का नियम और इसे यहाँ पर जो मैं प्रयोग में ला रहा हूं उससे कहते हैं Klechops Voltage Law अर्था क्रिशॉप के विववानतर का नियम पर आपको उजना ध्यान देने की जरूरत नहीं है अभी अभी अगर इतना भी समझ गए कि इन विवानतरों का योग इस बैटरी के वोल्टेज के बराबर होगा तो काफी है तो हम क्या लिखेंगे दोस्तों V is equal to V1 plus V2 plus V3 बहुत अच्छा देन उसके बाद क्या कर सकते हैं V is equal to V1 के जगह हम I गुने R1 V2 के जगह I गुने R2 और V3 के जगह I गुने R3 लिख सकते हैं और V is equal to अगर I को आप सब में से बाहर निकालने तो यह आएगा R1 जोड R2 जोड R3 सही है दोस्तों यहां तक आप समझ गए अब देखी दोस्तों मेरा मकसद यह है कि मुझे R1, R2, R3 इन सब के बारे में बताना है आपको कि जब आप इन तीनों को जोड देते हैं तो इसका जो एक कलेक्टिव जो एक समुच्य रूप से जो प्रभाव परता है सर्केट पे इस परिपत पे वो कितना होगा तो उसके लिए मैं आप यहां एक दूसरा चित्र बनाने जा रहा हूं गौर्च देखीगा दोस्तों मैं ऐसा मान रहा हूं कि इस R1, R2, R3 तीन अलग अलग प्रतिरोधों के बदले अगर मैं एक ही प्रतिरोध बनाऊं और इस प्रतिरोध का मान इतना हो कि इन तीनों के बदले वो वहां पर आ जाए तीनों के बदले वहां पर आने का क्या मतलब है कि आप इन तीन प्रतिरोधों को ना लगाए बलकि एक प्रतिरोध को भी लगाए तो इस पूरे परिपत में कोई भी नुकसान नहीं होगा, जैसे विद्युधारा पहले प्रवाहित हो रही थी, वैसे ही विद्युधारा प्रवाहित हो रही थी, इसका नाम हम दे देते हैं R, तो और R के आगे मैं EQ लगा रहा हूं दोस्तों, EQ मतलब equivalent, equivalent मतलब समरूप एक त प्रवत में डाल दें, तो current उतना ही प्रवाहित होगा, अब मुझे इस R equivalent और R1, R2, R3 में एक संबंध हस्तापित करना है, और उसके पहले मैं circuit पूरा कर देता हूं, यहां पर battery है, और इसका दूसरा सिरा R equivalent के दूसरे सिरे से जुड़ा है, तो आप जैसा यह देख रहे ह है दोस्तों, वो battery यहां पर आ गई, और इन तीनों के बदले मैंने यहां पर एक R equivalent बनाया है, चलिए, तो जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि, यह R equivalent ऐसा है कि जितना विद्युधारा, जितनी विद्युधारा पहले प्रवाहित हो रही थी, उतनी विद्युधारा अभ R is equal to R equivalent, मैं सही लिख रहा हूँ ना, जी बिल्कुल सही लिख रहा हूँ अब देखिए, अब मैं आपसे बस एक चीज पूछता हूँ, इसे हम equation 1 मानते हैं और इसे हम equation 2 मानते हैं, अब equation 1 और equation 2 में आप देखेंगे तो दोनों का बाय हात की जो चीज है, अर्थात यह voltage जो है, दोनों में तो बराबर है, अर्थात हम लोग equation 1 is equal to equation 2 लिख सकते हैं, equation 1 is equal to equation 2, तो यह क्या हो जाएगा दोस्तों, I गुने R1 plus R2 plus R3 is equal to I गुने R equivalent, अगर आप कटाना चाहें, तो यह I, I कट जाएगा, और आपको क्या मिलेगा दोस्तों, यह बहुत ही महतरपूर्ण सूत्र हमें मिला, R equivalent is equal to R1 plus R2 plus R3, अर्थात, सीरीज में जुरेगवे प्रतिरोधों का, अगर आप समुच्य मान निकालना चाहें, तो आप सारे प्रतिरोधों के मान को जोड़ दें, और जितना मान आपको मिले, उतने मान का एक, बस एक ही प्रतिरोध अग होगा, बल्कि दोनों परिपत एक ही तरीके से काम करेंगे, तो यह जो पहला सूत्र हमें मिला है दोस्तों, यह श्रीनी क्रम के लिए, इसी तरह हम लोग पार्श्क्रम के लिए निकालने की कोशिश करते हैं, अगर आप चाहें तो इस वीडियो को यहाँ पर रोक करके, खुद से एक बार कोशिश कर सकता है कि पार्श्क्रम में इस चीज को कैसे लाया जाए, मैं आगे चलता हूँ तब तक, आईए अब पार् R2 और R3 जुड़े हुए हैं, तो आप लोगों को पता है कि जब यहाँ से आई विद्युद्धारा प्रवाहित होगी, तो यहाँ आने के बाद विद्युद्धारा तीन अलग अलग भागों में बट जाएगी, तो ऐसा मानते हैं इसमें I1, इसमें I2 और इसमें I3, और य विद्युद्धारा का बटना किस आधार पे होगा दोस्तों, किस प्रतिरोध में ज़्यादा विद्युद्धारा जानी चाहिए, जिसके प्रतिरोध का मान कम है, क्यों, क्योंकि वो एक अच्छी सड़क मानी जाएगी, तो अच्छी सड़कों से ज़्यादा गारिया होकर पूरा करने के लिए फिर i1 प्लस i2 प्लस i3 जुड़के i1 जाएंगे जो की बैटरी में मिल जाएगी जितनी बैटरी से निकली थी उतनी बैटरी के पास पहुंच गी जी तो श्रेनी क्रम से पार्ष्टरम अलग इस अंदाज में हो गया कि श्रेनी क्रम में समान से अलग अलग गुजरती है और यह किस पर निर्भर करता है यह निर्भर करता है R1, R2, R3 के मान के उपर पर यहां एक जो समान रहने वाली बात है वो यह है दोस्तों कि अगर आप R1 पर ध्यान के इंद्रित करें तो आप देखेंगे कि R1 का दोनों सिरा बैटरी के दोनों सिरों से जुड़ा हुआ है अर्थात इसका सीधा मतलब यह है कि R1 के दोनों सिरों के बीच का विवानतर इस बैटरी के दोनों सिरों के बीच के विवानतर के बरावर होगा अर्थात इस बैटरी का मान अगर भी है तो R1 के दोनों सिरों के बीच का विवानतर भी वी ही हुआ है तो R2 के दोनों सिरों के बीच का विवांतर भी ही होगा और इसी तरह R3 पर भी अगर आप देखें तो R3 भी उसी बैटरी से जुड़ा हुआ है तो R3 के दोनों सेरों के बीच का विवांतर भी भी ही ही होगा तो पार्श्क्रम में करेंड तो अलग-अलग होता है विद्धारा तो हर प्रतिरोध से अलग-अलग होती है दोस्तों परन्तु जो voltage होता है, जो बिववांतर होता है हर प्रतिरोध के दोनों सेरों के बीच का वो बराबर होता है वी के तो यहाँ अगर ये वी है तो R1, R2 और R3 के दोनों सेरों के बीच का विवांतर भी वी ही होगा तो चलिए हम ऐसा करते हैं कि एक और मैं चित्र बनाता हूं जैसा कि पिछली वर बनाया था और इसका नाम देता हूं R-Equivalent और इसको मैं बैटरी से जोड़ देता हूं R-Equivalent का क्या मतलब है दोस्तों R-Equivalent का मतलब है कि एक ऐसा प्रतिरोध जिसे अगर आप इन तीनों प्रतिरोधों के बदले में लगा दें अर्थात इन दोनों सिरों के बीच में अगर आप R-Equivalent लगा दें तो इस करेंट का मान नहीं बदलेगा वो आई ही रह जाएगा तो ऐसा प्रतिरोध हमें खोजना है अर्थात R1, R2, R3 के बदले में ऐसा एक प्रतिरोध कितने मान का लगा दों वो मुझे धूनना है तो चलिए शुरू हो जाते हैं फिर से तो मैं जब इसका सूत्र बनाने की कोशिश करूँगा तो मैं यहाँ क्या लिखोंगा दोस्तो I is equal to I1, I2, I3 यह तो कोई बड़ी समझने की चीज है नहीं क्योंकि यहाँ से जितनी गारिया गुजर रही है और यहाँ तीन रास्ते हैं तो इन तीन रास्तों में जितनी गारिया गई वो उन गारियों को अगर आप जोड दें तो आपको कुल गारियों की संख्या मिल जा जाएगा वो तीन भागों में बट रहा है तो आप उन तीनों भागों को जोड दें तो आपको मूल विद्युधारा मिल जाएगी ऐसे मैं आपको बता दूं कि इस इस तरह से जो मैं सूत्र लिखा है इस सूत्र को क्रिचॉप्स करेंट लॉ कहते हैं जिसके वो हिंदी में क्रिचॉप्स के विद्युधारा का नियम कहा जा सकता है पर वो आपको इस कक्षा में नहीं पढ़ना वो आपको आगे की कख्षाओं में पढ़ना होगा तो मैं उ आनी से लिख सकते हैं, अब अगर आप I1 को लिखना चाहें दोस्तों, I1 अर्थात R1 से प्रवाहित होने वाले current को लिखना चाहें, तो आप क्या लिखेंगे, ओम का नियम का फिर से प्रियोग करते हैं, ओम का नियम क्या कहता है, V is equal to I into R, तो I is equal to V by R, तो I1 के बदले हम क्य लिख सकते हैं, दोस्तों, V by R1, और यह V क्या है, यह V यही voltage है, जो यहाँ पर इस बैटरी ने दिया है, I2 के बदले हम क्या लिख सकते हैं, दोस्तों, फिर से V upon R2, V बटे R2, देखिए, यहाँ भी voltage वही है, यहाँ भी voltage वही है, क्योंकि R1, R2 दोनों के सिरों के बीच का विवानतर V ही है, और उसी तरह जोड V बटे R3, जी बिलकुर, तो यह मैंने दाए हाथ के चीजों को आप इस I को लिखना चाहूं, तो यहाँ तो दोस्तों, यहाँ से भी वही खुजर रहा है, जो यहाँ से खुजर रहा है, तो इस I को मैं इस नीचे वाले चितर से लिखने की कोशिश करूंगा, तो I के बदले मैं लिख रहा हूं दोस्तों, V upon R2, कोई दिक्कत? मुझे तो दोनों तरफ इस बढ़ाबर चिंद के दोनों तरफ से अगर आप हटा करके कटाना चाहें, तो आसानी से कटा सकते हैं, और आप लिख पाएंगे फिर 1 बटे R equivalent is equal to 1 बटे R1, जो और 1 बटे R2, जो और 1 बटे R3, तो यह जो सूत्र मिला हमें दोस्तों, यह पार्षक्रम मे सन्योजित प्रतिरोधकों का प्रतिरोधकों के लिए एक बहुत ही महतपून सूत्र है, और R1, R2, R3 पे हम रुख, ना तो मुझे हमें नहीं चाहिए, अगर यहां चार ऐसे चार प्रतिरोध अगर पार्षक्रम में जुड़े होते, तो हम लिखते R4, और अगर N प्रतिरो करने होंगे दोश्ते, यह बहुत ही जरूरी है किसी भी प्रश्न को हल करने के लिए, और यह दस्वी कक्षा में एक बहुत ही महतवपूर्ण भाग भी है जो आपको समझना है, तो स्रीनिक्रम में हमने क्या देखा था, R equivalent कितने के बराबर था, आपको बस R1, R2, R3 को जोर्ध हैं, आप उतने प्रतिरोधकों को जोर्ध है, जबकि पारश्क्रम में वो बदल गया सूत्र, और वो क्या हो गया, एक बटे R equivalent is equal to, एक बटे R1, जोर एक बटे R2, जोर एक बटे R3 और इसी तरह आगे भी, तो इन दोनों सूत्रों को आपको समझना है, और याद आगे रहना है, आईए दोस्तों कुछ प्रश्न बनाते हैं, किसी अज्यात प्रतिरोध के प्रतिरोधक के सिरों से 12 वोल्ट की बैटरी को सयोजित करने पर परिपत में 2.5 मिली एंपियर विद्युधारा प्रवाहित होती है, तो प्रतिरोध का प्रतिरोधक परिकलित कीज तो सबसे पहले हम लिख लेते हैं कि हमें क्या दिया है, हमें वोल्टेज की वैल्यू दी है 12 वोल्ट और फिर करेंट दिया है 2.5 मिली एंपियर तो जब भी ऐसा दें दोस्तों आपको आप मिली, माइक्रो ऐसा कुछ भी तो उसे बदल लें, 2.5 मिली एंपियर को हम लोग तीन, तो मैं एक चितर बना देता हूं ताकि आप लोगों को समझने में आसानी हो, कहता है कि एक प्रतिरोध है, जिसे बारा वोल्ट की बैटरी के सिरों के बीच में जुर दिया गया है, तो यह बारा वोल्ट दिया है, इस से यह हमें निकालना है दोस्तों यह आर हमें नि निकालना है और इससे जितने विद्यधारा प्रवाहित हो रही है वो दिया है जो कि है 2.5 मिलियंप और यह वी इकल टू 12 जब कि हमें र निकालना है तो बहुत ही सिंपल सवाल है दोस्तों क्यों क्यों कि इसमें सीधे-सीधे ओम का नियम अगर हम लगा दें तो पता चल जाएगा तो ओम का नियम क्या कहता है वी इस इकल टू आई आर अर्थाथ आर इकल टू वी बाई आए तो वी है 12 और 2.5 गुने 10 प्रवावर माइनस 3 इसको अगर जब आप सो बनाएंगे तो आप पाएंगे यह है 12.000 बटे 2.5 त तो आप कितना पाएंगे दोस्तों अब निकाल सकते हैं आप पाएंगे 4.800 ओम जिसे हम लोग 4.8 किलो ओम भी लेख सकते हैं किलो अर्थाथ 10 प्रवावर 3 माइनस 3 नहीं 10 प्रवावर 3 माइनस 3 कहते हैं मिली को तो इतने 4.8 किलो ओम का अगर आप यहाँ पर प्रतिरूद लगाते हैं तभी इस परिपत से 2.5 मिली अम्पियर दिधार प्रवाहित होगी जो कि हमने ओम की नियम से समझा और बनाया तो कुछ और प्रस्ण देखते हैं जो कि इससे जादा अच्छे हैं चलिए एक और प्रश्न हल करते हैं कह गया है कि 6 ओम के 3 प्रतिरोधों को किस प्रकार संयोजित करेंगे कि प्राप्त संयोजन का प्रतिरोध 9 ओम अथवा 4 ओम हो तो हमें 3 6 ओम 6 ओम और 6 ओम के 3 ऐसे प्रतिरोध दिए गया हैं और प्रश्न हमें यह प्रश्न हमसे यह पूछ रहा है दोस्तों कि इन 3 प्रतिरोधों को आप किस तरह जोड़ेंगे आपस में कि इनका जो समानांतर प्रतिरोध है वो एक वार 9 ओम आ जाए और फिर किसी दूसरे तरीके से जोड़ें तो 4 ओम भी आ जाए तो आप खुझसे भी इस वीडियो को यहां थोरी देर के लिए रोग करके सोच सकते हैं कि कैसा बनाया जाए मैं आपको बना के दिखा देता हूं कि चलिए माल लीजिए कि अगर आपने इन प्रतिरोधकों को पहले श्रीनीक्रम में जोड़ दिया तो क्या होगा तो यह च्छेयों यह च्छेयों और यह च्छेयों तो श्रीनीक्रम में क्या होता है दोस्तों श्रीनीक्रम में जब समुझे प्रतिरोध कितना आता है सबकी योग के बराबर 6 जोर 6 जोर 6 अर्थात 18 ओम तो आपको एक 18 ओम का प्रतिरोध मिलेगा पर हमें 18 ओम तो चाहिए नहीं हमें तो 9 ओम चाहिए चलिए दूसरी चीज़ सोचते हैं अगर तीनों प्रतिरोधों को हमने पार्ष्ट्रम में लगा दिया 6 ओम 6 ओम और 6 ओम सबका जो मान है प्रतिरोधों का वो 6 ओम है तो पार्ष्ट्रम में जब आप निकालेंगे तो क्या होता था दोस्तों 1 एक बटे R equivalent is equal to 1 by R1 plus 1 by R2 plus 1 by R3 is equal to 1 by 6 जोर 1 by 6 जोर 1 by 6 is equal to 1 by 2 अर्थाद जब आप निकालेंगे तो R equivalent is equal to आपको मिलेगा 2 ओम यहाँ 2 ओम यहाँ 8 ओम तो नहीं आप इन तीनों को सिरीज में लगा सकते हैं और नहीं एक साथ पैरलल में नाहीं स्रेनिक क्रम नाहीं पार्ष्ट्रम अब तो कुछ और करना पड़ेगा तो अगर हमने ऐसा बनाया अब देखिए गौर से देखिए एक छेओं को दूसरे छेओं के साथ पार्ष्ट्रम में लगा दिया और इन दोनों के पार्ष्ट्रम के संयोजन को आखरी बच्चेओं के साथ श्रेनिक क्रम में लगा दिया तो आप सोचिए क्या होगा ये दोनों छेओं जो पार्ष्ट्रम में है इनका अपना एक समनांतर प्रतिरोध होगा जो की इस छेओं के साथ सीरीज में अर्थाथ श्रेनिक्रम में होगा तो जब आप इन दोनों पार्ष्ट्रम संयुजन का प्रतिफल निकालने की कोशिश करेंगे तो आप बता सकते हैं कितना आएगा एक पटे छे जोर एक बटे छे इक वल टू एक बटे तीन अर्थात यह तो एक बटे आर एक्वेलेंट है दोस्तों तो आर एक्वेलेंट कितना मिल गया जी हां तीन तो अर्थात यह जो हरे रंग में जो आपको प्रतिरोध दिखा है वो तीन ओम के बरावर है अब जब इन दोनों प्रतिरोधों को आप जोड़ेंगे तो यह तो श्रेनिक रम्म है तो फाइनल जो आपको आरेक्वेलेंट मिलेगा वो कितना मिल रहा है दोस्तों तीन ओम जोर श्रेनिक रम्म है नौम के बरावर है नौम ही तो हमें चाहिए था हमने पाल लिया अर्थात अगर आप दिये गए इन तीन श्रेंग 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 के प्रतिरोधों को इस तरह से अगर आप संयोजित कर देंगे तो आपको नौम मिल जाएगा जी मैं इसको एक बार साब से बना देता हूं ताकि आपको समझ में आजाए मैंने क्या किया है कि एक छेंग और दूसरे छेंग के प्रतिरोध को पार्ष्रम में लगाया है और इसके साथ एक तीसरे छेंग को श्रेंग में डाल दिया है तो इनका जो प्रतिफल होगा इस छेंग के साथ सिरीज में होगा और वो दोनों मिल करके नौम आपको प्रतिफल देंगे तो अब चलिए आप चारों के लिए सोचते हैं कि चारों के लिए क्या होगा चारों हम कैसे पास सकते हैं तो फिर से आपके पास कितने हैं आपके पास तीन ऐसे आपको इन्हें जोड़ना है तो अब बता सकते हैं दोस्तों कैसे जोड़ेंगे मैं यहाँ आपको करके दिखा देता हूँ एक छेओम और दूसरे छेओम को सिरीज में डाल दिजी और तीसरे छेओम को इन दोनों के साथ पैरलल में डाल दिजी पैरलल अर्थात पार्ष्ट्रम में तो देखे मैं क्या कर रहा हूँ मैं इन दो छेओम के प्रतिरोध को के प्रतिफल को इस छेओम के प्रतिरोध के साथ पार्ष्ट्रम में लगा रहा हूँ अर्थात आपको क्या करना परेगा पहले इन दोनों का प्रतिफल यहां लिख लेना परेगा, तो दो छे ओम के प्रतिरोध को सीरीज में लगाने पर 12 ओम का प्रतिफल मिलेगा जो की इस 6 ओम के प्रतिरोध के साथ पार्श्ट्रम में है दोस्तों, तो अब आपके पास एक 12 ओम का प्रति रोध है और एक 6 ओम का प्रति रोध है जो की पार्ष्ट्रम में है तो इन दोनों का एक बटे आर एक्युवेलेंट कैसे निकालेंगे हम लोग एक बटे 12 जो एक बटे 6 जिसे हम लोग क्या लिख सकते हैं दोस्तों मैं आपको ऐसा दिखाता हूं दो बटे 12 लिखने से थोड़ी आसानी हो जाती है तो तीन बटे बार आप इसको मैंने उपर नीचे 2 से गुना कर ये भी कर सकते हैं आप किसी वी तरह से चाहे निकाल लें ये मेरा तरीका है तो 3 बट्टे 12 अर्थाथ जब आप आरेक्योबैलन निकालेंगे तो 12 बट्टे 3 जो की बराबर होता है 4 अर्थाथ इन दोनों सिरों के बीच में जो आपको प्रतिरोध का मान मिलेगा, वो इन 12 ओम और 6 ओम के प्रतिफल के बराबर होगा, और वो है चारों जो की हमारे प्रशन ने पूछा था, तो 9 ओम लेने के लिए हमने दो प्रतिरोध को सीरीज में लगाया, नहीं, सीरीज में कब लगाया, जब हमें चारों चाहिए था, और दो सीरीज के साथ तीसरे प्रतिरोध को पैरलल में लगा दिया था, पार्श्ट्रम में लगा दिया, जबकि 9 ओम चाहिए था, तब हमने क्या किया था दोस्तों, जी ब सिरीज में डाल दिया इस तरह के प्रश्ण आप अपनी पाठी पुस्तक से देख करके बना सकते हैं यह बस मैंने एक उदाहरण के तौर पर आपको दिखाया है एक छोटे से ट्रिक के साथ मैं इस कक्षा को यहीं समाप्त करना चाहता हूं और वो ट्रिक एक सोचने का तरीका है दोस्तों तो हमें पता है कि जब कोई भी प्रतिरोध शेनी क्रम में होता है तो जो हम समरूप प्रतिरोध लिखते हैं वो आरवन जोर आरटू जोर जितने भ ही उसमें प्रतिरोध होंगे और अन तक उसका सीधा सीधा योग होता है यह निकालना बहुत ही आसान है कि यह एक सीधा योग है पर जब पार्शक्रम में बहुत सारे प्रतिरोधों को लगा दिया जाए तो इसका जो सूत्र है वो थोरा सा कठिन है एक बटे आर एक्युव आपको यहां पर बात कर रहा हूं इस पार्शक्रम में सहिं योजन के साथ की यह एक जगह प्याकर बहुत आसान हो जाता है और अगर लिजे की दो प्रतिरोध आपस में प्रतिरोध में जुरे होगी है कि दोस्तने पार्ष्ट में जुरे हैं और अगर अगर इनका दोनों का जो प्रतिरोध मां करे वो दस ओम या फिर दस ओम हों दोनों का प्रतिरोध समान हो तो आपको यह जो सूत्र है वो उसमें लिख करके मान निकालने के जरूत नहीं है बलकि आप सीधा-सीधा 10 बटे 2 अर्थात 5 ओम लिख सकते हैं अगर इसका मान 10 ना हो करके आर ओम होता मैं इसको अब एक एक बहुत ही जेनरल तरीके से बताने कुशिश कर रहा हूं तो इसका भी आरों होता अगर दोनों का मान समान होता तो क्या हो जाता दोस्तों तो आर बटे 2 ओम जो इसके समरूब तो प्रतिरोध का मान हाता वो ढर्प्रतिरोध लगे होते तो इसका जो क्यूं सम्रूब प्रतिरोध है आर केहएक जो है वह और क्योषben दोस्तों बराबर हो जाता आर बटे रचीरूध अगर आप एक और बी चोर की बीच में लगा दें तो वह इन तीन प्रतिरोध को के समरूप हो जाएगा समरूप अवरूध पैदा करेगा तो मैं यह चो तीन और यहां वा उपर मैंने ज़े उसको बाट दिया, यहां कुल प्रतिरोधों की संख्या 3 थी तो हमने 3 से बाट दिया, अगर इसी तरह N संख्या हो प्रतिरोधों की, इस तरह 1, 2, 3, इस तरह करते करते N, तो यह हम क्या लिखेंगे दोस्तों, N लिखते हैं, तो यह एक आसान हो जाता है थोड़ा समझने के ल समान की, नहीं तो आपको इस सूत्र से ही जाना परेगा, पर अगर आप इस सूत्र को बस दो प्रतिरोधों के लिखते हैं, तो एक बटे R1 जो एक बटे R2, तब इसको थोड़ा सा और आसान करने के लिए आप ऐसा लिख सकते हैं, तो जब इसको आप हल करते हैं, तो आपक तो आप इस सूत्र को भी इसी तरह से याद कर सकते हैं कि जब दो पार्ष्ट्रम में प्रतिरोध लगे हो तो उसका समरूप प्रतिरोध R1 गुने R2 बटे R1 जोर R2 होता है तो खेर ये सब चीजें आप जब अपनी कक्षा की किताब से पढ़ेंगे तो आपको और अधिक समझ में आने लगेंगे पर इस कक्षा में इतना ही अगली कक्षा में हम देखेंगे विद्योधारा के तापिये प्रभाव एवं शक्ति के बारे में तक तक के लिए धन्यवाद